दोस्तों corel में काम करते समय जब भी आप एक ऐसी हैवी डिज़ाइन क्रिएट कर लेते हैं जिसमें बहुत सारे आपने टेक्सेस का इस्तेमाल कर रखा है, बहुत सारे आपने उसमें ऑब्जेक्ट्स बना रखे हैं, बहुत सारी इमेजेस आपने इसमें इस्तेमाल कर रखी हैं और उसकी काफ़ी सारी कॉपीज़ अगर आपने कर दी है तो उस केस में आपका जो प्रोसेसर होता है वो यहाँ पर स्लो हो जाता है और स्लो होने के बाद आपका जो पीसी है वो यहाँ पर हैंग मारना शुरू कर देता है, क्योंकि आपकी जो फाइल होती है वो काफ़ी ज़्यादा हैवी हो जाती है। अब इस केस में corel में आपको एक ऐसा ऑप्शन मिलता है जिसकी मदद से आप अपने उस हैवी फाइल को यहाँ पर लाइट वेट में कन्वर्ट कर सकते हैं और आसानी से अपने काम को ईजिली वे में कर सकते हैं, जिससे आपके प्रोसेसर के ऊपर यहाँ पर कोई भी लोड नहीं पड़ने वाला। अगर आप इस ऑप्शन का इस्तेमाल करते हैं तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि आपकी जो क्वालिटी होगी वो यहाँ पर ख़राब हो जाएगी, आपकी सेम क्वालिटी यहाँ पर प्रिंट होगी जो आपने यहाँ पर डिज़ाइन बना रखा है। इसके अलावा corel में एक और अच्छा ऑप्शन है, जैसे मान लीजिए आपने कोई ऐसा डिज़ाइन बनाया है जो काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लिकेटिव है, उसमें बहुत सारे ऑप्शंस आपने इस्तेमाल कर रखे हैं, बहुत सारा कॉम्प्लिकेटिव टेक्सेस आपने लिखे हुए हैं और गलती से उसके अंदर कोई ऐसा ऑब्जेक्ट आपसे छूट जाता है और जब भी आप उसकी प्रिंटिंग करते हैं यानी वो ऑब्जेक्ट आपका धब्बा बन करके आपके डिज़ाइन के अंदर वो दिखाई देता है। मगर इस तरह के जो ऑब्जेक्ट होते हैं वो आपके कलर के पीछे छुप जाते हैं, जो भी आपने ऑब्जेक्ट बनाया हुआ है, और उसे ढूंढना बहुत ज़्यादा मुश्किल का काम है। तो इस केस में corel में आपको एक और ऑप्शन मिलता है जिसकी मदद से इस तरह के ऑब्जेक्ट को आप आसानी से फाइंड कर सकते हैं और उसे डिलीट कर सकते हैं, ताकि आप जब भी अपने ऑब्जेक्ट की प्रिंटिंग कमांड दें तो वहाँ पर कोई भी अनवांटेड ऑब्जेक्ट आपके डिज़ाइन में यहाँ पर मिसप्रिंट ना हो पाए। दोस्तों अगर आप ग्राफिक डिज़ाइनिंग सीखने में इंटरेस्टेड हैं और corel Draw सीखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हमारी प्लेलिस्ट में जाकर के आप corel Draw के सभी ऑप्शन को यहाँ पर देख सकते हैं। एक एक करके हमने सभी ऑप्शन के बारे में यहाँ पर वीडियोस अपलोड की हैं। तो दोस्तों इसके लिए आप हमारी प्लेलिस्ट में जाकर के corel Draw के सभी ऑप्शन के बारे में यहाँ पर जान सकते हैं। इसके अलावा हमने यहाँ पर काफ़ी सारे लोगो बनाने के डिज़ाइंस भी आपको दे रखे हैं। दोस्तों इस प्लेलिस्ट के अंदर हमने corel Draw को बेसिक लेवल से स्टार्ट किया है कि आप किस तरीके से लोगोज बना सकते हैं और किस तरीके से corel Draw के सभी ऑप्शन का यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने यहाँ पर एक मार्कशीट बनाई हुई है जो कि हमने corel Draw के अंदर डिजाइन किया हुआ है। अब हम यहाँ पर देखना चाहते हैं क्या हमारी मार्कशीट में कोई कमी तो नहीं है या फिर कोई ऐसा ऑब्जेक्ट हमारे इस मार्कशीट में कहीं छूट तो नहीं गया। इसको देखने के लिए हम यहाँ पर व्यू टैब में जाएंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे सामने यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देता है वेमफेयर का। इस वाले ऑप्शन पर जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो पूरा का पूरा ऑब्जेक्ट होगा वो यहाँ से ब्लैक एंड व्हाइट में यानी कार्बन टाइप में आपको दिखाई देने लग जाएगा। और उसके बाद आप अपने डिजाइन को यहाँ से जूम करके आराम से इसके अंदर चेकिंग कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हम F2 की प्रेस करते हैं और यहाँ से ऊपर के एरिया में चेक करते हैं क्या हमारा कोई ऐसा मैटर है जो यहाँ से छूट तो नहीं गया हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जब हम इसको कलर पे करते हैं यानी हम इसे इनहेंस पे करते हैं तो अभी हमें यहाँ पर कोई भी मार्क यहाँ पर दिखाई नहीं दे रहा है। दोस्तों जैसे ही हम यहाँ पर व्यू टैब में जाकर के यहाँ पर वेमफेयर पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं छोटा सा मार्क एक लोगो के हमारे ऊपर यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा। तो इस तरह के मार्क अगर आपके डिजाइन में यहाँ पर होते हैं तो जब भी आप इसकी प्रिंटिंग करते हैं तो ये एक धब्बा बनकर के आपकी मार्कशीट या फिर आपके डिजाइन में ये शो करता है। तो इस तरह के ऑब्जेक्ट्स को आप किस तरीके से रिमूव कर सकते हैं, इस तरह के काम के लिए हम व्यू टैब में Wireframe ऑप्शन का इस्तेमाल करते हैं। दोस्तों Wireframe की मदद से हम इन सभी ऑब्जेक्ट्स को यहाँ पर आसानी से फाइंड कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हम इस वाले ऑब्जेक्ट को यहाँ पर आसानी से क्लिक करके इसको सिलेक्ट भी कर सकते हैं और इसे आसानी से डिलीट भी कर सकते हैं। इसी तरह से हम अपने डिजाइन किए गए ऑब्जेक्ट को यहाँ से एक बार स्कैन करेंगे। जैसे मान लीजिए यहाँ पर आप देख सकते हैं तो हमें यहाँ पर एक सर्कल दिखाई दे रहा है, लेकिन जैसे हम यहाँ पर वापस से इनहेंस वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर हमें कोई भी सर्कल फिलहाल दिखाई नहीं दे रहा है। तो इसको हम किस तरीके से डिलीट करेंगे अपने इस मार्कशीट में से, सेम वही प्रोसेस है। आपको व्यू टैब में जाना है और यहाँ से Wireframe Option पे क्लिक कर देना है। दोस्तों Wireframe Option पे क्लिक करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको सर्कल दिखाई देगा, आपको सिंपली उस पर क्लिक करना है और अपने कीबोर्ड से डिलीट की प्रेस कर देना है। इस तरह से आपके डिजाइन में जो भी अनवांटेड ऑब्जेक्ट्स होंगे उसको आप यहाँ से आसानी से सिलेक्ट करके डिलीट कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं एक छोटा सा ऑब्जेक्ट हमारा यहाँ पर भी रह गया है, तो इसको भी हम यहाँ पर क्लिक करके आसानी से इसको डिलीट कर देते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप Wireframe Option का यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर जो हमने ये डिजाइन बनाया हुआ है, अगर आप इस तरीके की मार्कशीट बनाना चाहते हैं तो दोस्तों इसके लिए आप मुझे कमेंट कीजिएगा, मैं आपको यहाँ पर एक सेपरेट वीडियो बना करके दूंगा जो थोड़ी बड़ी जरूर होगी, लेकिन आप पूरे तरीके से यहाँ पर किसी भी तरीके का कोई भी मार्कशीट या किसी भी तरीके का कोई सर्टिफिकेट यहाँ पर डिजाइन कर पाएंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने बैक साइड में यहाँ पर वाटरमार्क का भी इस्तेमाल किया हुआ है ताकि हमारे सर्टिफिकेट की कोई भी डुप्लीकेट कॉपी ना कर पाए, और बैक साइड में हमने यहाँ पर लोगो का भी अपना वाटरमार्क यहाँ पर दे रखा है ताकि इसकी किसी भी तरीके से डुप्लीकेशन ना हो पाए। और साथ ही साथ आप किस तरीके से यहाँ पर क्यूआर कोड जनरेट कर सकते हैं वो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। हमने यहाँ पर किस तरीके से बार कोड भी डिजाइन किया हुआ है। तो ये सारे ऑप्शंस के बारे में मैं आपको एक सेपरेट वीडियो बना करके दूंगा, लेकिन इसके लिए आपको यहाँ पर कमेंट करना होगा कि आपको इसकी रिक्वायरमेंट है या नहीं है। अगर आप इस तरह की डिजाइनिंग सीखने में इंटरेस्टेड हैं तो आप मुझे कमेंट जरूर कीजिएगा, मैं इसके ऊपर आपको सेपरेट वीडियो बना करके दूंगा। अब बढ़ते हैं हम लोग अपने अगले ऑप्शन की तरफ। तो दोस्तों हमारा जो अगला ऑप्शन है यहाँ पर आप देख सकते हैं वो है Normal. यहाँ पर आप देख सकते हैं जब भी आपके पास कोई ऐसी हैवी फाइल होगी जिसमें आपने बहुत सारे टेक्सेस का इस्तेमाल कर रखा है, बहुत सारे ऑब्जेक्ट्स आपने यहाँ पर क्रिएट कर रखे हैं या फिर आपने हैवी इमेजेस यहाँ पर लोड कर रखी है, तो उस केस में आपका जो पीसी होता है वो यहाँ पर थोड़ा सा स्लो काम करता है। दोस्तों स्लो काम करने की वजह से आप अपने काम को फास्ट वर्क में नहीं कर पाते हैं, तो यहाँ पर आप इन ऑप्शन का इस्तेमाल करके अपने काम को थोड़ा सा फास्ट कर सकते हैं। जैसे हम यहाँ पर बात करते हैं Normal वाले की, अभी हम यहाँ पर सबसे पहले सर्टिफिकेट को थोड़ा सा आपको जूम करके दिखा देते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं अभी हमारा जो ऑब्जेक्ट की लाइनिंग है यहाँ पर आपको काफी शार्प दिखाई दे रही होगी। अब जैसे हम यहाँ पर व्यू टैब में जाकर के यहाँ से इसकी क्वालिटी को Normal कर देंगे तो होगा क्या, यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे हम इसे Normal करेंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे ऑब्जेक्ट में हल्का सा जिगजैग टाइप का आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा। इसका मतलब यह है कि कॉरल ने इसकी क्वालिटी को थोड़ा सा घटा दिया है और अब आपका जो प्रोसेसर होगा वो यहाँ से फास्ट वर्क करना शुरू कर देगा। अगर आप इसे Enhanced क्वालिटी में करते हैं तो ये थोड़ा सा प्रोसेसिंग में आपका टाइम लेगा क्योंकि वो आपके ऑब्जेक्ट की हैवी क्वालिटीज को मेंटेन करता हुआ चलता है। अब जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर वापस से व्यू वाले ऑप्शन पर जाते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको तो थर्ड ऑप्शन यहाँ पर दिखाई देता है, वो है यहाँ पर Enhanced का। इस वाले ऑप्शन पे जैसे ही हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो ऑब्जेक्ट में जिगजैग बना हुआ है वो यहाँ से रिमूव हो जाएगा। तो हम वापस एक बार इस पर जाकर के एक बार क्लिक करके आपको दिखाते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे ऑब्जेक्ट में कोई भी जिगजैग आपको यहाँ पर दिखाई नहीं दे रहा है क्योंकि इसकी क्वालिटी जो है वो काफी ज्यादा हाई हो चुकी है।
इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो अगला Option है वो यहाँ पर आप देख सकते हैं Pixels का है। दोस्तों पिक्सल का अगर हम यहाँ पर इस्तेमाल करते हैं तो ये हमारे ऑब्जेक्ट की क्वालिटी को और ज्यादा लो कर देता है, जिससे आप अपने काम को यहाँ पर और तेजी से कर सकते हैं। दोस्तों ऐसा नहीं है कि इसने आपकी ऑब्जेक्ट की क्वालिटी को लो कर दिया है तो आपका जो प्रिंट आउट होगा वो भी लो क्वालिटी में ही प्रिंट आउट होगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो दोस्तों यहाँ पर जब भी आप इसका प्रिंट आउट निकालेंगे तो ये उसी सेम क्वालिटी में ही प्रिंट होगा जिस क्वालिटी में आपने इसको डिजाइन किया हुआ है। इसका यहाँ पर बेनिफिट यही होता है कि आपकी क्वालिटी जो है वो यहाँ पर कुछ समय के लिए डिम कर दी जाती है जब तक आप इस पे वर्क कर रहे हैं, उसके बाद इसे वापस से आप Enhanced क्वालिटी में आसानी से प्रिंट कर सकते हैं। तो दोस्तों इसके बाद तो दोस्तों इसके बाद हम यहाँ पर पिक्सल वाले Option का भी इस्तेमाल करके आपको दिखा देते हैं। जैसे आप पिक्सल वाले Option पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपकी जो क्वालिटी होगी वो बहुत ही ज्यादा लो हो जाएगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके ऑब्जेक्ट की क्वालिटी काफी ज्यादा डिम हो चुकी है, काफी ज्यादा लो हो चुकी है और अब आपके जो काम करने की स्पीड होगी वो काफी ज्यादा फास्ट हो जाएगी। तो दोस्तों इस तरीके से आप व्यू टैब के इन सभी Option का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।